जान ले चीनी से जुड़े ये आवशक सच, कहीं ये आपको ज्यादा बीमार न कर दे. चीनी को लेकर आपने कई बातें सुनी होंगी, जिन में से ज्यादा तर नकारात्मक बातें ही सुनी होंगी. क्या आप जानते हैं, चीनी कार्बोहाइडरेट है. शुगर हुल्थ बनफिट्स घर में रोजमर्रा बनने वाली मीठे फूर आइटम्स में चीनी का इस्तमाल खास्तोर से किया जाता है. फिर चाहे चाय हो या कॉफी, गाजर का हलवा या सूजी का हलवा, खीर हो या सवये ज्यादा तर मेठी चीजों में चीनी का ही इस्तमाल किया जाता है. चीन को लेकर अधिकतर लोग यह मानते हैं कि यह सेहत के लिए बिलकुल फाइदेमंद नहीं होती. कई लोग तो इसका सेवन करना भी छोड़ देते हैं, क्योंकि वे मानते हैं कि इसके सेवन से वजन बढ़ता है और कैलोरी की मात्रा में भी व्रिद्धी होती है. मगर क्या सच में सभी तरह के मीठे पदार्थों को त्याग दिया जाना चाहिए? क्या चीनी वास्तव में शरीर पर गंभीर प्रभाव डालने का काम करती है? आईए जानते हैं इससे जुड़े कुछ मिठ्स और फैक्ट्स. चीनी को मोटा पे मेटाबोलिक सिंड्रोम और डाइबिटीज जैसी बीमारियों का जिम्मेदा ठहराया जाता है. हमारी सुस्ट जीवन शैली चीनी के अधिक सेवन को प्रमुख रूप से दोशी बनाती है. ऐसी में लोगों का मानना है कि नियमित योग या एक्स सरसाइच करने से स्थिती सामान्य रहती है. यह शोध का मुद्दा है. हालां की सन्यमित रूप से खाई गई कोई भी चीज स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होती. विश्व स्वास्थ संगठन के अनुसार चीनी का अधिक उपभोग का परिनाम अस्थिर्ता, खाने की अधिक इच्छा और परिवर्तित मानसिक क्रियाय होती है. ज्यादा तर लोग यह मानते हैं कि सभी तरहे की मीठी चीजे खराब होती है. मगर क्या आप जानते हैं कि चीनी में दो सबसे जरूरी कमपाउंड फ्रुक्टोज और ग्लुकोज होते हैं, जिनकी हमारे शरीर को सही से काम करने के लिए जरूरत होती है. फलों और सबजियों में प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली चीनी में विटामिन और बाकी जरूरी मिनरल्स होते हैं. यही वज़ए है कि एक्सपर्ट पोशक तत्वों का संतुलन बनाए रखने के लिए अपने भोजन में ज्यादा से ज्यादा प्राकृतिक चीनी शामिल करने की सलाह देते हैं. इसके अलावा कम एड़ेड शुगर यानी चॉकलेट, कुकीज, केक आदी को खाने का भी सुझाव देते हैं. आपको बता दें कि चीनी मुक्त उत्पादों में फैट अधिक होता है और इसमें नकली मिठास का उप्योग किया जाता है, जो सफेद चीनी की तुलना में कई गुना अधिक मिठा होता है. ऐसे उत्पादों का इस्तिमाल स्वास्थ के लिए हानिकारक है. चीनी को लेकर अधिकतर लोग यह मानते हैं कि इसके सेवन से मोटापा या वजन बढ़ता है. कई लोग वेट बढ़ने के डर से इसका सेवन पूरी तरह से त्याग देते हैं. हालांकि American Journal of Clinical Nutrition में पबलिश एक स्टड़ी में वेट बढ़ने पर चीनी का कोई सीधा असर नहीं देखा गया. स्टड़ी में कहा गया कि चीनी में ऐसा कोई गुन नहीं होता जो मोटापा या वजन बढ़ाने में योगदान देता हो. अपने अहार में शामिल सफेद चीनी की मात्रा को कम करें. इस ओर बढ़ाया गया एक कदम आपको कई बीमारियों से दूर रखने में मदद करेगा. क्या आप उन लोगों में से हैं, जो शुगर-फ्री कुकीज या केक का आप्शन चुनते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है, तो आपको सच में इसे बदलने की ज़रूरत है. Canadian Medical Association Journal में पबलिश एक स्टडी में पाया गया है कि सैक्रीन और बाकी स्वीटन्स का सेवन वजन बढ़ाने, हाई बलड प्रेशर, डाइबिटीज की बीमारी से जुड़ा हुआ है. चीनी को पूरी तरह से छोड़ देना आपकी सेहत पर कई नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है. एक्सपर्ट के मुताबिक इसकी वजह से शरीर में ग्लूकोज की कमी का एहसास होगा, जिससे लो बलड प्रेशर, मतली आना और बहुत से प्रभाव दिखाई दे सकते हैं. करने की सलाह दी जाती है.